हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल Chase Physics पे स्वागत है। आ, हम यहाँ पे Oscillation सीरीज कर रहे हैं गाइस, जिसका हम quick revision कर रहे हैं। तो जो भी मेरी वीडियो होने वाली है उसमें मेरा स्पीड थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा रहेगा एक्सप्लेनेशन का, क्योंकि हम इसे जस्ट रिवीजन कर रहे हैं। अब जो नया टॉपिक है गाइस उसका नाम है difference between Conical Pendulum and Simple Pendulum. तो बोर्ड एग्जाम में गाइस ये क्वेश्चन दो मार्क के लिए आ सकता है आपको difference बिटवीन में, जहाँ पे ये कोई भी दो पॉइंट इसमें हमें लिखना है। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पाँच पॉइंट लिखे हैं, तो आप उसमें से कोई भी एटलीस्ट तीन तो याद रखो, ताकि अगर एक गलत भी हो गया तो आपको बाकी दो पे मार्क्स मिल जाएंगे। हर एक पॉइंट के लिए आपको इसमें एक मार्क्स रहता है, ठीक है। अब जो Conical Pendulum है गाइस उसमें हम क्या लिख सकते हैं, जो उसका ट्रैजेक्टरी है एंड जो प्लेन है मोशन वो कैसा रहता है बॉब का, वो हॉरिजॉन्टल सर्कल करता है, ठीक है। और वैसे ही जो Simple Pendulum में होता है वो क्या करता है, प्लेन ऑफ द बॉब क्या करता है, वर्टिकल सर्कल करता है, ठीक है। तो याद रखो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल सर्कल करता है जो उसका ट्रैजेक्टरी होता है, और Simple Pendulum में क्या होता है, वर्टिकल सर्कल सर्कल होता है, ठीक है। अब ऐसे ही हम लोग सेकेंड पॉइंट पे चले जाएंगे। अब यहाँ पे आप देखोगे तो इसमें जो Conical Pendulum है गाइस उसमें काइनेटिक एनर्जी और ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी दोनों क्या होती है, कांस्टेंट होती है। लेकिन जो Simple Pendulum होता है उसमें काइनेटिक एनर्जी और ग्रेविटेशन पोटेंशियल एनर्जी दोनों क्या करते हैं, इंटर कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। तो इंटर कन्वर्ट होते हैं तो जिससे इनका सम क्या होता है, हमेशा कंजर्व होता है, ठीक है। अब वैसे ही जो Conical Pendulum में horizontal component of the force क्या होता है, ये नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स होता है। लेकिन इसी इसी में अगर हम देखा जाए Simple Pendulum का, तो वहाँ पे जो टेंजेंशियल कंपोनेंट होता है वेट, जिसको एमजी बोलते हैं, वो गवर्न करता है, ठीक है, फोर्स। और वैसे ही इसका पीरियड का इक्वेशन हमें पता है कोनिकल का क्या होता है, T equals to two pi L cos theta by G. और वैसे ही आइडियल Simple Pendulum का क्या होता है, two pi under root L by G. तो ये कॉस फैक्टर जो है उसका डिफरेंस है, ठीक है, Conical Pendulum और Simple Pendulum में। अब लास्ट पॉइंट फिफ्थ हम लोग लिख सकते हैं कि जो स्ट्रिंग होता है always makes a fix angle with horizontal and never be never be horizontal. और यहाँ पे क्या होता है, which large amplitude string can be horizontal at some instant, ठीक है। ये कोई कुछ कुछ इंस्टेंस पे क्या हो सकता है, हॉरिजॉन्टल हो सकता है, लेकिन यहाँ पे क्या रहेगा, स्ट्रिंग क्या रहेगा, नेवर बी हॉरिजॉन्टल रहेगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये difference between Conical Pendulum and Simple Pendulum समझ में आया होगा। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं guys. Thank you for watching it.